दोस्तों, अगर आप भी अपने Bank Account में अपने aadhar card को लिंक करवाने के लिए बैंक के चक्कर पे चक्कर काट रही है, लेकिन फिर भी आपका aadhar card आपके Bank Account में लिंक नहीं हो रहा है, तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है। क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप घर बैठे ही ऑनलाइन प्रोसेस के द्वारा अपने मोबाइल से ही अपने Bank Account में अपने aadhar card को लिंक कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन तरीके से आप अपने Bank Account में अपने aadhar card को लिंक करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके अकाउंट नंबर में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना बहुत ही ज़रूरी है और साथ ही साथ आपके aadhar card में भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना बहुत ही ज़रूरी है। इसके लिए आपको अपने बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है। और जो मैं आपको ऑनलाइन प्रोसेस बताने वाला हूँ ये सिर्फ Punjab National Bank के लिए है। अगर आपका कोई अदर बैंक है तो आप वीडियो को यहीं पर स्किप कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। इसमें आपको एक वेबसाइट सर्च करनी है P N B India dot in, P N B India dot in ये वाली वेबसाइट आपको सर्च करनी है। इसका लिंक मैं वीडियो के Discription में दे दूँगा, आप डायरेक्ट उस पर क्लिक करके यहाँ पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट को सर्च करने के बाद आपके सामने इसका होम पेज ओपन हो जाएगा। ये थ्री लाइन जो है इन पर आपको क्लिक करना है। मेन्यू लिख रहा है जो, इस पर क्लिक करके आपके सामने ई सर्विसेज का ऑप्शन आएगा। इस वाले बटन पर आपको क्लिक करना है, ई सर्विस पर। ई सर्विस पर क्लिक करने के बाद इस तरीके की सो फीचर्स होंगे। तो आपको यहाँ पर O T P based Aadhaar seeding इस पर क्लिक करना है। O T P based Aadhaar seeding इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने अगला पेज ओपन होगा। आप थोड़ा इसको स्क्रॉल करेंगे नीचे तो यहाँ पर आप देखिए click here for O T P based Aadhaar seeding, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका आधार सीडिंग का फॉर्म जो है ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है अकाउंट नंबर, तो आपको अपना अकाउंट नंबर यहाँ पर टाइप करना है और फिर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है और ये कैप्चा कोड जो है इसको आपको यहाँ पर इस वाले बॉक्स में भर देना है और वैलिडेट पर क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। वैलिडेट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आपकी डिटेल्स हो जाएगी। आपके Bank Account में जो आपका नाम है वो यहाँ पर आपको दिखा देगा और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर दिखा देगा। तो आपको फिर यहाँ पर देखें नीचे इस पर प्रोसीड टू आधार वेरिफिकेशन, यानी आपको आधार वेरिफिकेशन करने के लिए इस वाले लिंक पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप वैलिडेट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना aadhar number टाइप करना है और इस येस वाले आइकन पर क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके आधार में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है और फिर वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप वैलिडेट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का पॉपअप मैसेज शो होगा। तो इस पर आपको यहाँ पर ओके प्रेस कर देना है। जैसे आप ओके प्रेस करेंगे आपके सामने आपकी पूरी डिटेल शो हो जाएगी। आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ, आपके फादर नाम और आपका एड्रेस सब कुछ यहाँ पर शो कर देगा और नीचे आपका Bank Account number ये सभी आपको यहाँ पर दिखा देगा। यानी अब आपको कुछ नहीं करना है, अब आपका आधार आपके Bank Account से लिंक होने का एप्लीकेशन बैंक को फॉरवर्ड हो चुका है। आपको छः से सात दिनों के अंदर आपके नंबर पर एक मैसेज आएगा। उस मैसेज के ज़रिए आपको बता दिया जाएगा कि आपका आधार आपके बैंक से लिंक हुआ है या नहीं हुआ है। यदि आपके नाम या डेट ऑफ बर्थ या कुछ भी आपका मिसमैच हुआ तो आपका ये रिजेक्ट हो जाएगा। यानी यदि बैंक में आपका कुछ और नाम है और आपके आधार में कुछ और नाम है, या फिर बैंक में आपका कुछ और डिटेल है और आधार में कुछ और डिटेल है, कुछ भी मिसमैच हुआ तो आपका ये रिजेक्ट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।